Hello guys, good morning to all of you and welcome to all in Highness Academy. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेंटी फरवरी के करंट अफेयर्स को डिस्कस करने वाले हैं। सो, जो भी स्टूडेंट इस चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को प्रेस कर दें। सो, दोस्तों इसी के साथ आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच अरब सागर में पैसेक्स नौसैनिक अभ्यास आयोजित किया गया था और आयोजित किया गया? So recently PASSEX naval exercise held between India and which country in Arabian Sea? So यह इंडोनेशिया है। इंडोनेशिया एंड भारत के बीच इस पैसेक्स नवल एक्सरसाइज को कराया गया। पैसेक्स की बात करें तो इंड में इसमें इंडिया की तरफ से आईएनएस तलवार शिप जो है भाग लिया and Indonesia Indonesian ship K R I Bung Tomo जो कि पार्टिसिपेट इसमें किया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो who has addressed COVID nineteen management exercise good practices and way forward workshop recently. So इस management exercise good practice COVID nineteen का था, जो था वह किनके द्वारा इसमें से एड्रेस किया गया? सो यह पीएम नरेंद्र मोदी द्वारा इसको एड्रेस किया गया है। एंड इसमें सार्क जो है, सार्क के मेंबर्स कंट्रीज पार्टिसिपेट किए एंड सार्क मेंबर कंट्रीज की भी टोटल नंबर ऑफ बात करें तो एट है, हेडक्वार्टर काठमांडू में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो आईओसी और ग्रीन स्टेट ने हाइड्रोजन पर उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करने के लिए हस्ताक्षर किया। सो आईओसी का अध्यक्ष कौन है? सो श्रीकांत माधव विद्या जो है अभी आईओसी के अध्यक्ष है और चेयरपर्सन है। आईओसी की बात करें तो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन इसका फुल फॉर्म है एंड हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सो अगला क्वेश्चन है, किसने भारतीय सेना को सौवीं और अंतिम के नाइन व्रज गन दिया है? सो सौवीं यह गन है एंड के नाइन व्रज इसका नाम है। So who which has delivered hundred and final K nine Vajra howitzer gun to Indian army. So यह लार्सेन एंड ट्यूब्रो जो है इनके द्वारा इसे दिया गया है, हैंड ओवर किया गया इंडियन आर्मी को। के नाइन व्रज की बात करें तो इसका मारक क्षमता और इसका रेंज 38 किलोमीटर है एंड लार्सेन एंड ट्यूब्रो की बात करें तो हेडक्वार्टर मुंबई में स्थित है एंड चेयर चेयरमैन अनिल मनी मनीभाई नाइक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो किस बैंक ने वयाना नेटवर्क के साथ मिलकर एमएसएमईज के लिए Mahabank channel financing scheme launch किया? So Mahabank channel financing scheme इसमें से किस बैंक के द्वारा लाया गया है with the help of Vayana network. So यह बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने इस, इसमें पार्टिसिपेट किया और पार्टनर किया है इस लॉन्च को, इस प्रोग्राम को लॉन्च करने के लिए। बैंक ऑफ महाराष्ट्र की बात करें तो हेडक्वार्टर पुणे में है एंड एम डी सी ई ओ की बात करें तो ए एस राजीव है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो किस बैंक ने स्टार्टअप्स और एम एस एम ईज के वित्त पोषण के लिए आई I S C के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? सो, इसमें से इंडियन बैंक जो है वो इस एम ओ यू को साइन किया with the help of I I S C और इसके साथ किया। इंडियन बैंक की बात करें तो हेडक्वार्टर चेन्नई में स्थित है एंड इस बैंक का टैगलाइन योर ओन बैंक है। एम डी एंड सी ई ओ की बात करें तो पद्माजा चंदुरू है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे पीएसयू में उत्कृष्टता के लिए विश्व नेतृत्व कांग्रेस पुरस्कार जीता है? सो यह ट्राइफेड है जिसे इस अवार्ड से नवाजा गया। एंड अवार्ड की बात करें तो सीईओ ऑफ द ईयर किन्हें मिला है और किन्हें यह अवार्ड दिया गया है? सो प्रवीर कृष्णा जो है ट्राइफेड के चेयर चेयरमैन, उन्हें यह अवार्ड से नवाजा गया, CEO of the year. Next question की बात करें तो भारत और नेपाल ने नेपाल में कितने स्कूलों को पुनर्निर्माण के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? सो टोटल नंबर सिक्स है स्कूल्स जो कि रिकंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट में लाया गया है with the help of India and Nepal. Nepal की बात करें तो प्रेसिडेंट विद्या देवी भंडारी है एंड कैपिटल काठमांडू है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपीएल के सबसे महँगे खिलाड़ी क्रिस वॉक्स को किस टीम ने खरीदा है? So IPL most expensive player Chris वो मॉरिस हैज, सॉरी यहाँ पे क्रिस मॉरिस है, क्रिस वॉक्स नहीं है। Chris Morris has bought by which team? So यह हाल ही में राजस्थान रॉयल्स फ्रेंचाइजी जो है उसके द्वारा यह खरीदा गया है उनको। एंड आईपीएल की बात करें तो थर्टींथ एडिशन जो कि यूनाइटेड अरब एमिरेट्स 2020 वाला हुआ, हेल्ड कराया गया था यूएई में। एंड क्रिस मॉरिस जो कि साउथ अफ्रीकन प्लेयर है एंड यह एक बेहतरीन ऑलराउंडर प्लेयर है एंड इन्हें 16.25 करोड़ रुपीज़ में खरीदा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो किस राज्य ने स्नैकपीडिया मोबाइल ऐप लॉन्च किया? सो, यह लॉन्च किस लिए किया गया? सो बेसिकली यह मीन्स अगर सांप किसी आदमी को काटता है, कॉमन पीपल को काटता है एंड जो भी डॉक्टर है उनको भी हेल्प करने के लिए फैसिलिटीज़ के तौर पे यह स्नैकपीडिया मोबाइल ऐप को लॉन्च किया गया कि ज़्यादा जल्दी से जल्दी टाइम रहित और टाइम के अंदर इसे ट्रीट किया जा सके। सो यह हाल ही में केरला गवर्नमेंट के द्वारा लाया गया है। केरला की बात करें तो केरला के सीएम पिनराई विजयन है एंड आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के गवर्नर है। नेशनल पार्क जो फेमस प्रेजेंट है केरला में उसकी बात करें तो Eravikulam national park, Silent Valley national park, Anamudi and Periyar lake जो है वह केरला में स्थित है। एंड इम्पोर्टेंट डांस जो कि केरला में स्थित है सो वह है कथकली, मोहिनीअट्टम एंड कलरीपयट्टू जो है यहाँ पे स्थित है। फेमस सबरीमाला टेम्पल जो कि केरला में ही स्थित है। स्नेकपीडिया की मेन विशेषता हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो किस राज्य ने सैम्पली परियोजना के लिए विकास पैकेज की घोषणा की? सो यह हाल ही में उड़ीसा के गवर्नमेंट के द्वारा इसे लाया गया। एंड बेसिकली यह समलेश्वरी टेम्पल जो है उड़ीसा में, उसको डेवलप करने के लिए इस प्रोजेक्ट को लाया गया। उड़ीसा की बात करें तो उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक है एंड गणेशी लाल यहाँ के गवर्नर है। नेशनल पार्क की बात करें, फेमस नेशनल पार्क जो कि उड़ीसा में स्थित है वह सिमलीपाल है। Bhitarkanika national park, Chilka wildlife sanctuary, यह नेशनल पार्क जो कि उड़ीसा में स्थित है। एंड चिल्का लेक एक है फेमस, उड़ीसा में ही स्थित है। नेक्स्ट डांस की, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। सो यूएनएचआरसी सलाहकार में पहले भारतीय अध्यक्ष के रूप में कौन नियुक्त किया गया और किसे नियुक्त किया गया है भारत की तरफ से यूएन यूएनएचआरसी में? सो एडवाइजरी के रूप में अजय मल्होत्रा को इस पद पे अपॉइंट किए गए हैं। एंड टाइगर एक्स वन की बात करें तो हुंडई जो कंपनी है वह डेवलप किया है अल्टीमेट मोबिलिटी व्हीकल को, जिसका नाम टाइगर एक्स वन है एंड यह हुंडई कंपनी के द्वारा डेवलप किया गया। सो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ यह लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा एंड इसका pdf आपको telegram चैनल पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा। सो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा, वहाँ से आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। सो आज के लिए बस इतना ही एंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। So that's all from my side. Thank you and have a nice day.